Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में स्टूडेंट्स हम शुरू करने वाले हैं क्लास नाइन्थ के SST chapter what is democracy why democracy को। स्टूडेंट्स जैसा कि चैप्टर के टाइटल से ही पता चलता है, चैप्टर के फर्स्ट पार्ट में हम बताएंगे आपको what is democracy, democracy होती क्या है। देखिए, अब तक आप लोग ये समझते हैं Democracy के बारे में कि जिस देश में रूलर्स को लोग वोट डाल के चुनते हैं उसे Democracy कहते हैं, लेकिन इस चैप्टर में आपको समझाया जाएगा कि Democracy की ये डेफिनेशन काफ़ी नहीं है, कुछ और भी कंडीशंस होती हैं जो किसी भी देश की सरकार को फुलफिल करनी पड़ती हैं, तब जाके उस देश को प्रॉपर डेमोक्रेटिक कंट्री कहा जाएगा। आगे आता है Why Democracy. Why Democracy में आपको बताया जाएगा कि इस दुनिया के ज़्यादातर देश जिनको मौका मिला उन्होंने democracy as a form of government चुनी, और ज़्यादातर देश खुश होते हैं जब उनको एक डेमोक्रेटिक कंट्री कहा जाता है। तो ऐसा क्यों है, Democracy को बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्यों माना जा रहा है? तो हम पढ़ने वाले हैं Democracy के बारे में, इसके फीचर्स के बारे में, Democracy की डेफिनेशन क्या है। ये ओवरव्यू में इसने स्टूडेंट्स आपको ये बताया है कि इस चैप्टर में हम किन किन चीज़ों के गो थ्रू होने वाले हैं। ठीक है, हम Democracy, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के फीचर्स पढ़ेंगे कि असल में डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की क्या-क्या खास बातें होती हैं। और इस चैप्टर को पढ़ लेने के बाद आप एक डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और non democratic form of government में, अ, बड़े आसानी से डिफरेंशिएट कर पाएंगे, क्योंकि कुछ सरकारें ऐसी होती हैं स्टूडेंट्स जहां पे इलेक्शंस होते हैं, नेता अपने आप लोग अपने वोटों के जरिए चुनते हैं, लेकिन फिर भी सही मायने में वो देश नॉन डेमोक्रेटिक होता है। ये बात शायद आपको थोड़ी सी कंफ्यूजिंग लगी होगी, लेकिन जब हम चैप्टर के थ्रू जाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। इसी तरीके से Democracy जो है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है इस वक्त। ज़्यादातर देश खुद खुश होते हैं अपने आप को एक Democracy कहलवा के, और ज़्यादातर देश अपने आप को Democracy बनाना चाहते हैं। बहुत सी कंट्रीज़ में, बहुत सी कंट्रीज़ में खासकर 1950 के बाद और उससे पहले भी स्ट्रगल्स हुए हैं पॉपुलर लीडर्स के खिलाफ, और उन देश के सिटीजन्स ने अपनी देश को, अपने देश को डेमोक्रेटिक बनाने के लिए स्ट्रगल किया है। चलते पढ़ते हैं सबसे पहले what is democracy. Democracy है क्या? देखिए, Democracy के बारे में मेरे ख्याल से नाइन्थ क्लास का स्टूडेंट पहले से काफ़ी कुछ जान रहा होता है। अक्स-, इस चैप्टर में हम दो तरह की गवर्नमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे, एक तो डेमोक्रेटिक और एक नॉन डेमोक्रेटिक। वैसे तो नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कई तरह की होती हैं, ऑटोक्रेसी होती है, मोनार्की होती है, मिलिट्री डिक्टेटरशिप होती है, लेकिन इस चैप्टर में हम गवर्नमेंट्स के दो ही हिस्से पढ़ेंगे, एक तो डेमोक्रेटिक और एक नॉन डेमोक्रेटिक। अब आगे आता है Democracy की प्रॉपर डेफिनेशन की ज़रूरत क्यों है, क्योंकि देखिए हर एक बच्चे को पता है, जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं उनको भी शायद इस बात का पता होगा कि Democracy या डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का मतलब होता है जब लोग अपने नेता को, अपने लीडर्स को खुद वोट डाल के चुनते हैं, उसे Democracy कहा जाता है। तो इतनी प्रॉपर डेफिनेशन की आगे, आगे इसको इलेबोरेट करने की क्या ज़रूरत है। देखिए आगे जाने से पहले हम देखेंगे, अ, देखिए इसने क्या किया, इसने एग्जाम्पल लिया एक क्लास का। उस क्लास में एक स्टूडेंट है मैरी।
ठीक है, वो कहती है, वो अपने टीचर से आर्ग्यूमेंट करती है कि ये जो डिफाइन करना है Democracy को, ठीक है, ये क्यों ज़रूरी है, और वो इसके बारे में अपनी टीचर मेटिल्डा लिंगो से कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहती है। तो क्या कॉन्वर्सेशन होती है क्लास के स्टूडेंट्स और उनकी मैडम के बीच में। तो मैरी कहती है मैम मुझे ये आइडिया पसंद नहीं आया, पहले तो हमने Democracy के बारे में डिस्कस किया और अब हम Democracy का मीनिंग जान रहे हैं, तो उल्टा नहीं हो गया ये। देखिए स्टूडेंट्स, पहले तो हमने Democracy के बारे में पढ़ा कि वो होती क्या है, उसको डिस्कस किया, अब हम उसका मीनिंग जान रहे हैं। इसका मतलब हमें, हमने इस चीज़ को उल्टा पढ़ा है, अदर वे राउंड पढ़ा है। असल में होना क्या चाहिए था, पहले मीनिंग का पता करना चाहिए था, उसके बाद उसके बारे में डिस्कशन होनी चाहिए थी। ठीक है, क्या मीनिंग पहले पता करना और फिर बाद में उसका डिस्कशन करना, उसका एग्जाम्पल पढ़ना सही नहीं रहता। तो मैडम कहती हैं, उनकी क्लास टीचर कहती है, मैं तुम्हारा पॉइंट समझती हूँ मैरी, लेकिन एवरीडे लाइफ में हम इससे उल्टा ही करते हैं। जैसे कि पेन, रेन और लव, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिनका यूज़ तो हमें पता है, लेकिन इसका मीनिंग, इनका डेफिनेशन हमें नहीं पता होगा। तो अक्सर डे टू डे लाइफ में हम बहुत सारे ऐसे वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं जिनको हम यूज़ करते हैं, जिनका हमें यूज़ करना आता है, लेकिन उनकी क्लियर डेफिनेशन हमें पता नहीं है। इनमें से बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं जिनका मीनिंग जो है हमें पता है क्योंकि हम इनको यूज़ करते हैं। अगर आपसे कोई कहे कि पेन की पर्टिकुलर डेफिनेशन लिख के लेके आओ जो सारे पेन्स के लिए सारी दुनिया में चल सके, तो ऐसा मुश्किल हो जाता है बहुत बार। आ गया तो मैरी कहती है but then why do we need definition at all. फिर मैरी कहती है मैडम ठीक है, हमें फिर डेफिनेशन की ज़रूरत ही क्या है कि जब हमारा मीनिंग से काम चल रहा है, जब हमारा डिस्कशन से काम चल रहा है, तो हमें डेफिनेशन की ज़रूरत क्या है। फिर मैडम कहती है हमें डेफिनेशन सिर्फ तब ज़रूरत पड़ती है जब हमें उस वर्ड को लेके कोई डिफ़िकल्टी आ जाती है। जैसे कि रेन की डेफिनेशन की ज़रूरत पड़ती है हमें जब हमें रेन को डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है ड्रिजल और क्लाउड बर्स्ट से। ठीक है, बूंदाबांदी और बादल फटने से जब हम उसको कंपेयर करते हैं तब हमें रेन की प्रॉपर डेफिनेशन का पता होना चाहिए, तभी हम उसको कंपेयर कर पाएंगे। यही काम Democracy के लिए भी है, हमें Democracy की एक प्रॉपर डेफिनेशन पता होनी चाहिए, तभी हम पता लगा पाएंगे कि गवर्नमेंट अपने आप को जो Democracy कहती है वो सही में Democracy है भी या फिर नहीं। रिबियांग नाम का एक स्टूडेंट कहती हैं but why do we need to work on definitions. Madam हमें डेफिनेशन की ज़रूरत ही क्या है। The other day you quoted Abraham Lincoln to us. Madam आपने एक बार हमें बताया था कि अब्राहम लिंकन जो फेमस अमेरिकन प्रेसिडेंट रहे हैं, उन्होंने Democracy के बारे में कुछ वर्ड्स कहे थे। क्या कहे थे अब्राहम लिंकन ने? Democracy is a government of the people, by the people and for the people. Democracy एक ऐसी सरकार है जो लोगों की है, लोगों ने बनाई है वो और लोगों के लिए ही है। We in Meghalaya always ruled ourselves. हम मेघालय के रहने वाले बच्चे हैं और हम अपने आप को खुद रूल करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे रूलर्स हम वोट डाल के चुनते हैं। इसका मतलब अपने रूलर्स हम खुद हैं। That is accepted by everyone. Abraham Lincoln की ये जो बात कही गई है Democracy के बारे में, ये सारे देश सारी दुनिया मानती है इसको। तो फिर Democracy की दूसरी डेफिनेशन की क्या ज़रूरत है? फिर लिंगदोह मैडम कहती हैं, मैं ये नहीं कह रही कि हमें इस डेफिनेशन को चेंज करने की ज़रूरत है। मुझे भी अब्राहम लिंकन की डेफिनेशन बहुत अच्छी और बहुत सुंदर वर्ड्स लगते हैं, ठीक है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि क्या ये Democracy को डिफाइन करने का सही तरीका है। हमें इसके बारे में खुद सोचना चाहिए। हमें किसी भी चीज़ को सिर्फ इसलिए एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि वो फेमस है, या फिर क्योंकि उसको किसी बहुत फेमस बंदे ने कोट किया है, या फिर सिर्फ इसलिए कि क्योंकि उसको हर कोई सही मानता है। गलत बात है बच्चों। इस डेफिनेशन को, अब्राहम लिंकन के इन वर्ड्स को हर कोई सही मानता है, हर कोई एक्सेप्ट करता है, लेकिन हमें खुद पॉन्डर करना चाहिए, खुद सोचना चाहिए कि Democracy सही में क्या होनी चाहिए, ठीक है। कुछ वर्ड्स को सिर्फ इसलिए सही मान लेना क्योंकि वो पॉपुलर हैं या किसी पॉपुलर लीडर के कहे गए हैं, बिल्कुल गलत बात है, ऐसा मैडम कहती हैं। योलांडा नाम की एक स्टूडेंट कहती हैं, ma'am can I suggest something, ma'am क्या मैं कुछ सलाह दे सकती हूँ? We didn't, we don't look need to look for any definition. I read somewhere that the word democracy comes from a Greek word democratia. Ma'am हमें कहीं Democracy के की डेफिनेशन के लिए कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। मैंने एक जगह पढ़ा था कि Democracy word Greek word democratia से आया है। डेमोज का मतलब होता है पीपल और क्रेशिया का मतलब है रूल, इसलिए Democracy का मतलब हुआ रूल बाय द पीपल, लोगों का खुद के ऊपर राज। This is the correct meaning, ये बिल्कुल करेक्ट मीनिंग है। तो हमें डिबेट करने की क्या जरूरत है इस मामले में? Democracy वर्ड में ही उसका लिटरल मीनिंग छुपा हुआ है। Democracy ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है रूल बाय द पीपल, तो वही इसकी डेफिनेशन भी मान लेनी चाहिए, हमें क्यों डिबेट करना है? तो लिंगदोह मैडम कहती है ये भी बहुत अच्छा और हेल्पफुल तरीका है Democracy को एक्सप्लेन करने का, लेकिन I would just say that this does not always work, लेकिन हमेशा ये तरीका सही नहीं है। A word does not remain tied to its origin, हमेशा एक वर्ड अपने ओरिजिन जैसा नहीं रहता। जैसे कंप्यूटर, कंप्यूटर वर्ड का मीनिंग है कंप्यूट करने वाला, कैलकुलेट करने वाला, लेकिन, लेकिन आजकल इसका मीनिंग जो है वो बिल्कुल बदल गया है। ये सिर्फ एक कैलकुलेटर बन के नहीं रह गया है, बहुत सारी चीज़ों के लिए यूज़ किया जाना, जाने लगा है कंप्यूटर। तो एक ऐसा डिवाइस जिसका नाम कंप्यूटर है, कंप्यूटर का मतलब कंप्यूट करने वाला डिवाइस, कैलकुलेशन करने वाला डिवाइस, लेकिन आज कंप्यूटर सिर्फ एक कैलकुलेटिंग डिवाइस नहीं है, बहुत सारे और काम भी करता है, ठीक है। डिज़ाइनिंग के लिए, राइटिंग के लिए, म्यूज़िक सुनने के लिए, मूवीज़ देखने के लिए, तो हम इसका इस्तेमाल करते हैं। तो अक्सर वर्ड्स हमेशा सेम नहीं रहते, उनका मीनिंग टाइम के अकॉर्डिंग चेंज हो सकता है। इसीलिए हमें वर्ड्स के ओरिजिन के बारे में तो पढ़ना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ वर्ड कहाँ से आया है या उस वर्ड का मतलब क्या है उतने से एक्सप्लेनेशन अच्छी नहीं होती।
फिर मैरी कहती है ma'am so basically what are you what you are saying is that there is no shortcut to our thinking about the matter ourselves, we have to think about its meaning and evolve a definition. तो मैरी कहती है कि मैडम आप ये कहना चाहती हैं कि किसी भी चीज़ को लेके शॉर्टकट नहीं होता, ठीक है, हमें उसके बारे में, उसके मीनिंग के बारे में, उसके डेफिनेशन के बारे में एक प्रॉपर जानकारी इवॉल्व करनी पड़ती है, खुद के दिमाग में विकसित करनी पड़ती है। मैडम कहती हैं आपको बिल्कुल, आपने बिल्कुल मेरे को बिल्कुल सही पकड़ा, let us get on with it now, अब चलो इसमें आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे साइड में कार्टून है, वो क्या कहता है, I have heard a different version of democracy is of the people, for the people and by the people, why don't we accept that. कुछ एक और Democracy की definition of the people, far from the people and by the people, मतलब लोग, लोगों को खरीदा जाता है, लोगों से बहुत दूर है डेमोक्रेटिक लीडर्स, और Democracy लोगों से बहुत दूर की बात है, लोगों का इसमें से काफ़ी कम होता है। तो इस तरह की जो डेफिनेशन है ये उन लोगों ने दी है जिनके कंट्रीज़ में या तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की फंक्शनिंग प्रॉपर नहीं है, या हम लोग भी कई बार हमारे देश में भी कहते हैं कि जो लीडर्स हैं हमारे वो तभी तक हमारे, अ, हमारी कदर करते हैं जब इलेक्शंस आने वाले होते हैं, या फिर कई बार ऐसा होता है कि हमारे पास पॉपुलर लीडर्स की चॉइस ही नहीं होती है वोट डाल, डालते वक्त। तो इस तरह की डेफिनेशन मतलब ग्लोबली एक्सेप्टेबल नहीं है। हाँ, कुछ ऐसे देश जहाँ पे शायद लीडर्स सफिशिएंट नहीं है, शायद लीडर्स अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं, या पॉलिटिकली करप्शन बहुत ज़्यादा है, उन जगहों पे ये Democracy की डेफिनेशन शायद सही रहेगी, लेकिन Democracy की प्रॉपर डेफिनेशन ये बिल्कुल नहीं कही जा सकती। आगे आती है simple definition. Let us go back to on discussion on similarities and differences between governments that are called democratic democracies. देखिए अब हम आते हैं दोबारा बेसिक जो थिंग थी, एक सिंपल फैक्टर जो सारी Democracy में देखा जाता है वो है कि वहाँ की सरकार को लोग चुनते हैं, यानी Democracy एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है जिसमें देश के रूलर्स को लोग चुनते हैं। Democracy is a form of government in which rulers are elected by the people. ये यूजफुल स्टार्टिंग पॉइंट है, लेकिन ये प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है। ये डेफिनेशन हमें, अ, गवर्नमेंट जो डेमोक्रेटिक नहीं है और जो डेमोक्रेटिक हैं उनको अलग करने में हेल्प करती है ये डेफिनेशन हमें, लेकिन ये एक फुल और प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है, सारे फीचर्स नहीं है इस डेफिनेशन में Democracy के। जैसे कि म्यांमार में आर्मी रूलर्स को लोगों ने इलेक्ट नहीं किया था, जो आर्मी के कंट्रोल, आर्मी जिनके कंट्रोल में थी वही देश को कंट्रोल कर रहे थे। तो म्यांमार में क्या होता था कि, अ, आर्मी के जो, अ, बड़े ऑफिशियल्स होते थे वही देश के नेता होते थे, देश के बड़े डिसीजंस वही करते थे, लोगों का डिसीजन मेकिंग में कोई पार्टिसिपेशन नहीं था। बिल्कुल यही काम चिली के जो डिक्टेटर थे पिनोशे, उनके साथ भी था, उनको लोगों ने इलेक्ट नहीं किया था।
ठीक है, मोनार्कीज के साथ भी ऐसा ही है। मोनार्कीज यानी जहाँ पे किंग्स होते हैं और किंग्स वहाँ पे हेरिडिटरी होते हैं। हेरिडिटरी मतलब राजा के बाद उसका बेटा, बेटे के बाद उसका पोता, ऐसे इस तरीके से बनते हैं। सऊदी अरेबिया के जो किंग्स होते हैं वो इसलिए रूल नहीं करते क्योंकि लोगों ने उनको वोट डाल के चुना है, बल्कि इसलिए रूल करते हैं क्योंकि वो रॉयल फैमिली में जन्मे हैं। तो ये जो सिंपल डेफिनेशन है Democracy की, ये हमें डेमोक्रेटिक और नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स में डिफरेंशिएट करने में तो हेल्प करती है, लेकिन ये डेफिनेशन एडिक्वेट नहीं है, इसमें Democracy की पूरी बातें नहीं आती हैं। ठीक है, इससे ये तो पता चलता है कि Democracy का मतलब है लोगों का रूल, पीपल्स रूल, लेकिन अगर इस डेफिनेशन को अनथिंकिंग मैनर में यूज किया जाए तो शायद हम हर एक गवर्नमेंट को डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कहने लग जाएंगे। तो ये स्टूडेंट कहना क्या चाहता है, ये बुक में ये कहना चाहता है कि बहुत सारी ऐसी गवर्नमेंट्स होती हैं जो इस डेफिनेशन में फिट बैठती हैं, लेकिन फिर भी जैसे जब जनरल परवेज मुशर्रफ पाकिस्तान के प्रेसिडेंट थे, उस वक्त पाकिस्तान में इलेक्शंस होते थे और पाकिस्तान में नेता चुने जाते थे वोट डाल के, लेकिन फिर भी उस वक्त की पाकिस्तानी गवर्नमेंट को नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट कहा जाएगा। तो ये लेसन में क्या समझाना चाहता है कि ये जो डेफिनेशन है, ये Democracy की डेफिनेशन सही तो है, लेकिन ये मिसलीडिंग डेफिनेशन है। कुछ सिचुएशंस ऐसी रही हैं देश की कुछ कंट्रीज की, कुछ वर्ल्ड की कुछ कंट्रीज की, जहां पे इलेक्शंस होने के बावजूद भी वो नॉन डेमोक्रेटिक रही हैं नेचर में। तो पढ़ेंगे हम, तो मिसलीडिंग डेफिनेशन है थोड़ी सी, ये प्रॉपर नहीं है, हम ये कह सकते हैं। ठीक है, As we shall find out in chapter 3, every government in contemporary world wants to be called a democracy, even if it is not so. आजकल हर एक देश अपने आप को Democracy कहलवाना चाहता है क्योंकि इससे बाकी देशों का भरोसा उस पर बढ़ जाता है। इसीलिए हमें गवर्नमेंट जो कि डेमोक्रेटिक है और एक जो Democracy होने का नाटक करती है, उन दोनों में फर्क पता होना चाहिए। ठीक है, और इसीलिए हम हर एक वर्ड को समझेंगे, जानेंगे Democracy की डेफिनेशन में, और Democracy के फीचर्स को पॉन्डर करेंगे, उसके फीचर्स क्या-क्या हैं। ठीक है, आगे देखिए, ये कार्टून दिया गया है यहाँ पे। ये कार्टून तब ड्रॉ किया गया था जब इराक में इलेक्शंस हुए थे, यूएस ने वहां पे इलेक्शंस करवाए थे, यूएस और यूएस की फ्रेंड कंट्रीज ने। ये कार्टून क्या कहना चाहता है और Democracy इस अजीब से तरीके से क्यों लिखा गया है? तो स्टूडेंट्स, ये कार्टून कहना चाहता है कि इराक में फोर्सफुली Democracy लगाना चाहती है यूएस मिलिट्री, ऐसा वहां के लोग मानते हैं। और Democracy वर्ड इसलिए लिखा गया इस तरीके से क्योंकि ये सेल्फ एक्सेप्ट, एक्सेप्टेड नहीं है इराक में, क्योंकि जब सद्दाम हुसैन को इराक की गद्दी से उतारा गया था, डिथ्रोन किया गया था उसको, तो बहुत से इराकी लोग ये कह रहे थे कि हमारा देश, हमारा मामला, आप लोग क्यों दखलंदाजी कर रहे हैं, और कुछ हद तक उनकी ये बात सही भी थी। तो ये कार्टून सिग्निफाई करता है कि Democracy को फोर्सफुली थोपा जा रहा है इराकी लोगों पे।
आगे देखिए फीचर्स ऑफ Democracy, Democracy की विशेषताएं। Democracy एक ऐसी गवर्नमेंट होती है जिसमें रूलर्स जो होते हैं वो लोगों के द्वारा इलेक्ट किए गए होते हैं, लेकिन इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। ध्यान से समझिएगा स्टूडेंट्स, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। मैं आपको शॉर्टकट में नहीं बताऊंगा क्योंकि बहुत ही सही तरीके से बुक लिखी गई है और बहुत सही तरीके से आपको इलेबोरेट भी करेगा ये। देखिए, सबसे पहली बात तो इस डेफिनेशन में रूलर्स किन्हें कहा गया है, कौन-कौन से ऐसे ऑफिशियल्स हैं जिनको इलेक्ट करना चाहिए, किनको टेस्ट करके, अ, जैसे गद्दी पे बिठाना चाहिए। तो कहना चाह रहा है ये कि किस तरह के रूलर को वोट डाल के चुना जाना चाहिए, किस तरह के डिसीजंस जो होते हैं वो नॉन इलेक्टेड ऑफिशियल्स लेंगे। जैसे हमारी कंट्री में आईएएस आईपीएस होते हैं जिनको टेस्ट लेके चुना जाता है, जो हमारे एमएलए एमपी होते हैं उनको वोट डाल के चुना जाता है। तो ये कहना चाह रहा है कि किस तरह के डिसीजंस तो नेता लोग लेंगे और किस तरह के डिसीजंस वो ऑफिसर्स लेंगे जो नॉन इलेक्टेड हैं। जैसे कि हमारा डीसी है, डीएम है, एसडीएम है, ये नॉन इलेक्टेड है, इन्होंने टेस्ट पास करके अपनी गद्दी पाई है। तो कौन से डिसीजन इलेक्टेड रूलर्स को लेने चाहिए और कौन से नॉन इलेक्टेड ऑफिशियल्स को लेने चाहिए, किस तरह के इलेक्शंस होने चाहिए डेमोक्रेटिक, किस तरह के इलेक्शंस को डेमोक्रेटिक इलेक्शन कहा जाएगा, कौन-कौन सी कंडीशंस होनी चाहिए इलेक्शंस में कि इलेक्शंस को प्रॉपर डेमोक्रेटिक इलेक्शंस कहा जाए। बहुत बार ऐसा होता है कि इलेक्शन हो तो जाता है लेकिन उसमें अनफेयर प्रैक्टिसेस का यूज करके गलत बंदा चुन लिया जाता है। कौन से वो लोग होने चाहिए जिनको वोटिंग राइट दिया जाना चाहिए और कौन से वो लोग होने चाहिए जिनको इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करने की, यानी इलेक्शंस में खड़े होने की इजाजत मिलनी चाहिए। क्या देश के हर नागरिक को इक्वालिटी के बेसिस पे इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करने की और कॉन्टेस्ट करने की आज़ादी होनी चाहिए? क्या कोई Democracy अपने देश के कुछ नागरिकों को वोटिंग राइट से दूर रख सकती है? क्या ये सही है? तो ये क्वेश्चंस हैं हमारे दिमाग में अभी। किस तरह की गवर्नमेंट को Democracy कहा जाएगा? क्या इलेक्टेड रूलर्स जो चाहें वो कर सकते हैं, या फिर डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में रूलर्स के ऊपर, नेताओं के ऊपर कुछ लिमिट्स होनी चाहिए? Is it necessary for a democracy to respect some rights of the citizen? क्या Democracy में भी लोगों के फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना जरूरी है, या फिर डेमोक्रेटली, डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड रूलर अपना मनचाहा कर सकता है? तो ये कुछ फीचर्स हैं। देखिए, अब ये जो क्वेश्चंस इसने पूछे हैं ना, ये सारे क्वेश्चंस बिल्कुल सही हैं। क्यों सही हैं? क्योंकि हमने ऊपर डेफिनेशन दी कि Democracy वो होती है जिसमें लोग अपने रूलर्स को खुद चुन के भेजते हैं। तो कई क्वेश्चंस आते हैं कि रूलर्स कौन, उनके हाथ में कितनी पावर होनी चाहिए, जो इलेक्शंस होते हैं उन इलेक्शंस का किस तरीके से होना जरूरी है। तीसरी बात, जो इलेक्शंस होते हैं उसमें वोट डालने का अधिकार और इलेक्शंस में खड़े होने का अधिकार किसको होना चाहिए। इसके अलावा जिसको वोट डाल के मान लीजिए हमने चुन लिया, क्या उसके पास पूरी पावर दे देनी चाहिए? क्या वो अपना मनमानी, अपनी मनमानी कर सकता है एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को चलाते वक्त? तो ये कुछ कंडीशंस हैं, कुछ क्वेश्चन हैं और बहुत ही अच्छे और बहुत ही प्रॉपर क्वेश्चंस हैं। तो चलिए देखते हैं हम।
अब एग्जाम्पल के जरिए हमें ये समझाएगा कि क्या होना चाहिए और कैसे होना चाहिए। Major decisions by elected leaders. Pakistan में जनरल परवेज मुशर्रफ ने एक मिलिट्री कूप किया अक्टूबर 99 में। मिलिट्री कूप का मतलब पाकिस्तान में डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटा के परवेज मुशर्रफ ने वहां पे खुद को क्या बना दिया, उसने डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को तो ओवरथ्रो कर दिया और खुद का देश को, देश का चीफ एग्जीक्यूटिव बना दिया, यानी देश का सबसे बड़ा जो है लीडर बन बैठा वो। बाद में उसने अपने आप को चीफ एग्जीक्यूटिव से प्रेसिडेंट बना दिया 2002 में, मतलब प्रेसिडेंट बना दिया। और 2002 में उसने एक रेफरेंडम करवाया। रेफरेंडम पता है क्या होता है स्टूडेंट्स? रेफरेंडम में देश के लोगों से उनकी राय पूछी जाती है, उनकी, उनसे वोटिंग करा के उनके व्यूज लिए जाते हैं, ठीक है। और उसने एक रेफरेंडम, रेफरेंडम कराया और उस रेफरेंडम के जरिए उसने खुद को 5 साल का एक्सटेंशन दे दिया प्रेसिडेंट के तौर पे। लेकिन उसने जो रेफरेंडम करवाया था ना, ये फ्री एंड फेयर नहीं था बच्चों। अब देखने को तो, देखने में तो ऐसा लग रहा है कि लोगों में बड़ा पॉपुलर था परवेज मुशर्रफ, लेकिन परवेज मुशर्रफ ने जो रेफरेंडम करवाया था वो सिर्फ इसलिए करवाया था कि बाकी देशों को, अमेरिका जैसे देशों को दिखा सके, देखो मेरे देश के लोग मुझे पसंद कर रहे हैं, वो नहीं चाहते कि मैं अपनी गद्दी से उतर जाऊं, वो चाहते हैं कि मिलिट्री लीडर उनके देश को राज करे। तो दूसरे देशों को दिखाने के लिए उन्होंने रेफरेंडम करवाया था और ये रेफरेंडम प्रॉपर नहीं था, इसमें माल प्रैक्टिसेस का यूज किया गया था। Pakistani media, human rights organisations, democracy के एक्टिविस्ट, इन सबका कहना था कि ये जो रेफरेंडम करवाया गया था ये रेफरेंडम माल प्रैक्टिसेस और फ्रॉड के जरिए करवाया गया था। अब स्टूडेंट्स एक और कार्टून है हमारे पास, यहाँ पे देखिए, अ, सीरिया में Democracy दरवाज़ा खटखटा रही है और अंदर से एक बंदा बोलता है तुम्हें मेंबर बनने से पहले अल बाथ पार्टी का मेंबर बनना पड़ेगा अंदर आने से पहले, ठीक है, वरना तुम्हें अंदर नहीं आने दिया जाएगा। सीरिया एक छोटी सी वेस्ट एशियन कंट्री है, वहाँ पे बाथ पार्टी रूल करती है और बाथ पार्टी की कुछ सहयोगी पार्टियां रूल करती हैं। क्या ये कार्टून चाइना और मैक्सिको पे अप्लाई हो सकता है? और जो Democracy के सिर पे जो ये पत्तों का मुकुट है ये क्या बताता है? तो मैं बताता हूं आपको। देखिए ये जो कंडीशन है चाइना के ऊपर अप्लाई हो सकती है, क्योंकि चाइना में जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसकी, आ, मतलब, आ, वो लेनी पड़ती है, अप्रूवल लेनी पड़ती है इलेक्शंस में खड़े होने से पहले। इसका मतलब गवर्नमेंट बनेगी तो कम्युनिस्ट पार्टी की ही बनेगी। मैक्सिको में ये बात 2000 पहले से कही जा सकती है, 2000 के बाद मैक्सिको में फेयरली जो है, गवर्नमेंट फंक्शन करने लगी है, लेकिन 2000 से पहले वहाँ हाल कुछ और था। तो मैक्सिको में 2000 तक ये बात सही है, उसके बाद गलत है। और चाइना में ये बात बिल्कुल सही है। और ये, ये क्राउन, लीफ, लीफ क्राउन है, ये सिग्निफाई करता है कि Democracy एक पॉपुलर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, इसको बहुत सारे देशों ने अपनाया है, लेकिन कुछ देश ऐसे हैं जिन्होंने सिर्फ Democracy बनने का दिखावा किया है या फिर जो आज भी Democracy नहीं बनना चाहते हैं।
आगे एक और कार्टून है ये, इस कार्टून में एक अंदर बैलेट पे, बैलेट बॉक्स है जिसमें वोट डाला जाता है और एक हाथ में गन लिया हुआ इंसान है। तो ये कहता है कि बूथ कैप्चरिंग को शो करता है ये जो कार्टून है बूथ कैप्चरिंग को, कि कुछ डेमोक्रेटिक कंट्रीज में इलेक्शंस तो होते हैं लेकिन इलेक्शंस प्रॉपर नहीं होते। वहाँ पे लोगों को बंदूक पे, बंदूक की नोक पे वोट डलवाया जाता है, बूथ कैप्चरिंग कर ली जाती है। तो क्या ये बात, मतलब बहुत सारे देशों में ये बात अप्लाई होती है, पाकिस्तान में भी, मैक्सिको में भी, जिम्बाब्वे में भी, हमारे देश में भी कुछ सिचुएशंस ऐसी हैं, कुछ जगह जगह ऐसी हैं जहाँ पे बूथ कैप्चरिंग की घटनाएं सुनने में आती हैं। आगे देखिए, आगे पढ़ते हैं। अगस्त 2002 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर पास किया जिससे पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन चेंज हो गया। इस ऑर्डर के अकॉर्डिंग प्रेसिडेंट जब चाहे तब पाकिस्तान की नेशनल और प्रोविंशियल असेंबली को डिसमिस कर सकता था। नेशनल और प्रोविंशियल असेंबली में वो लीडर्स आते थे जिनको पाकिस्तान की जनता वोट डाल के चुना करती थी, यानी अब पाकिस्तान की इलेक्टेड लीडर्स के ऊपर हो गया था जनरल परवेज मुशर्रफ। जो सिविलियन कैबिनेट थी, सिविलियन कैबिनेट का मतलब चुन के आए हुए मंत्रियों की जो कैबिनेट थी, उसको सुपरवाइज करता था नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, और इस नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में मिलिट्री के ऑफिसर्स होते थे। यानी चुने गए नेताओं को हमेशा मिलिट्री ऑफिसर्स की हाथ के नीचे रह के काम करना पड़ता था। इस कानून को पास करने के बाद इलेक्शंस होते थे पाकिस्तान में नेशनल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के लिए, असेंबलीज के लिए। पाकिस्तान में इलेक्शंस तो होते थे, लेकिन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव के पास पावर को बहुत कम होती थी। आखिरकार जो फाइनल पावर होती थी वो मिलिट्री ऑफिसर्स या फिर खुद जनरल परवेज मुशर्रफ के पास होती थी। आगे देखिए, आगे ये क्या कहता है, clearly there are many reasons why Pakistan under General Pervez Musharraf should be called a democracy. तो बहुत से ऐसे रीजंस हैं जिसमें जनरल परवेज मुशर्रफ के अंडर पाकिस्तान को Democracy नहीं कहा जा सकता। अब आप खुद देखिए, अब आपने डेफिनेशन क्या पढ़ी थी Democracy की, लोग वोट करके अपना नेता चुनते हैं। यहाँ देखिए पाकिस्तान में हो क्या रहा है, लोग वोट डाल के अपना नेता चुन रहे हैं लेकिन फिर भी Democracy नहीं है, फिर भी नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है। तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में कुछ फीचर्स होने चाहिए, उसकी प्रॉपर डेफिनेशन पता होनी चाहिए हमें। तो अब हम कुछ चीज़ों के ऊपर जो है सोचते हैं। जो रूलर्स इलेक्ट किए गए हैं लोगों के द्वारा पाकिस्तान में, क्या वो सही में रूलर्स हैं? नहीं। लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट तो कर देते हैं नेशनल और प्रोविंशियल असेंबलीज में, लेकिन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स के पास असली पावर नहीं है। असली पावर किसके पास है? असली पावर है मिलिट्री ऑफिशियल्स के पास या जनरल परवेज मुशर्रफ के पास, ठीक है। और उनमें से किसी को भी लोगों ने नहीं चुना। बहुत सी कंट्रीज में, बहुत सी डिक्टेटरशिप्स में, बहुत सी मोनार्कीज में ऐसा होता है उनमें इलेक्टेड पार्लियामेंट होता है, एक सरकार होती है लोगों की चुनी गई, लेकिन रियल पावर उन लोगों के हाथों में होती है जो इलेक्टेड नहीं होते। कुछ कंट्रीज में रियल पावर कुछ बाहरी देशों के हाथ में होती है। कुछ बाहरी देश जैसे हांगकांग को चाइना चलाता है, तो हांगकांग में जो कुछ भी होता है पॉलिटिकली उसमें चाइना का एक बहुत बड़ा रोल होता है और वहाँ के लोकल लीडर्स अपनी देश की सरकार को अपने बूते नहीं चला सकते। इसीलिए Democracy का एक फीचर, बहुत इंपॉर्टेंट फीचर क्या है, in a democracy the final decision making power must rest with those elected by the people. Final decision making power उन लोगों के पास होनी चाहिए जो इलेक्टेड लीडर्स हैं। तो ये बात भी ऐड करनी है हमें Democracy की डेफिनेशन में। क्या बात ऐड करेंगे? Final decision should be made by elected leaders. आगे आता है free and fair electoral competition. Democracy में इलेक्शंस का फ्री एंड फेयर होना जरूरी है। जो इस वक्त हमारा नेता एमएलए है या एमपी है या पीएम है या सीएम है, उसको भी हारने का उतना ही चांस होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि देश का प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर है अभी, तो आने वाले इलेक्शंस में वो माल प्रैक्टिसेस का यूज करे, डर्टी ट्रिक्स का यूज करे और दोबारा फिर पीएम बन जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। आगे देखिए, आगे क्या कहता है ये, चाइना में इलेक्शंस जो होते हैं वो हर पाँच साल बाद होते हैं। कंट्री का पार्लियामेंट चुनते हैं वो हमारी तरह, ठीक है। उनके पार्लियामेंट को क्वांगो रेनमिन डाइबाओ दाहुई कहा जाता है, नेशनल पीपल्स कांग्रेस सही लफ्जों में हम कहें तो। नेशनल पीपल कांग्रेस में प्रेसिडेंट को अपॉइंट करने की क्षमता होती है, यानी नेशनल पीपल कांग्रेस में जो लोग चुन के जाते हैं वो वोट डाल के प्रेसिडेंट को चुनते हैं। लगभग तीन हज़ार मेंबर्स हैं जो चाइना के अलग अलग हिस्सों से चुन के आते हैं। कुछ मेंबर्स आर्मी से भी इलेक्ट होके आते हैं, आर्मी भी कुछ बंदे भेजती है चाइना की गवर्नमेंट में, प्रोविंशियल नेशनल पीपल्स कांग्रेस में अपने। इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करने से पहले लेकिन कैंडिडेट को चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का अप्रूवल चाहिए होता है। चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के मेंबर्स या फिर आठ छोटी पार्टियाँ जो कि उसकी एलीज हैं, जो कि उसकी सहयोगी पार्टियाँ हैं, उन्हीं में से उन्हीं के लोगों को इलेक्शन में कॉन्टेस्ट करने की इजाजत है। दो हज़ार दो तीन के आसपास जो इलेक्शंस हुए थे। और हमेशा सरकार कम्युनिस्ट पार्टी की ही बनती है। क्यों? क्योंकि कम्युनिस्ट पार्टी अपने ही लोगों को या जो वो लोग जो उसको सपोर्ट करते हैं उन्हीं को खड़ा होने देती है, ठीक है। अब कम्युनिस्ट पार्टी क्या करती है, अपने ही तीन चार बंदों को खड़ा कर देती है इलेक्शंस में। अब चाहे जीते कोई भी, आखिरकार सरकार किसकी बनेगी, आखिरकार प्रेसिडेंट किसका बनेगा, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का। तो ये free and fair electoral competition नहीं है स्टूडेंट्स। अब दोबारा देखिए, आप दोबारा समझिए इस बात को, ये क्या कहता है। देखिए इस देश में, चाइना में चुनाव हो रहे हैं, रेगुलरली हो रहे हैं, लोगों को वोटिंग राइट भी दिए गए हैं, लेकिन फिर भी यहाँ की सरकार को डेमोक्रेटिक नहीं कहा जा सकता, ठीक है। तो और एक और फीचर ऐड करेंगे हम इस पैराग्राफ को पढ़ने के बाद। उन्नीस सौ तीस में अपनी इंडिपेंडेंस के बाद से मैक्सिको में हर प-, छह साल बाद इलेक्शन हुए प्रेसिडेंट के, लेकिन कंट्री, इस कंट्री में कभी भी मिलिट्री रूल या डिक्टेटर रूल नहीं रहा पाकिस्तान की तरह। लेकिन ईयर टू थाउजेंड तक हर एक इलेक्शन उन्नीस सौ तीस से लेकर दो हज़ार तक हर एक election PRI institutional revolutionary party ही जीतती आई। ऑपोजिशन पार्टीज इलेक्शंस में पार्टिसिपेट तो करती थी लेकिन कभी जीत ही नहीं पाई। क्या कभी ऐसा हो सकता है सत्तर साल तक कोई दूसरी पार्टी जीते ही ना?
पीआरआई जो थी वो बहुत सारी डर्टी ट्रिक्स का यूज़ करती थी इलेक्शंस को यूज़ करने, जीतने के लिए। गवर्नमेंट ऑफिसेज में जितने भी लोग होते थे उनको पीआरआई पार्टी की मीटिंग्स में जाना कंपलसरी होता था, ठीक है। गवर्नमेंट स्कूल के जो टीचर्स थे वो पेरेंट्स को फोर्स करते थे पीआरआई के लिए को वोट करने के लिए। मीडिया जो थी वो ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज की एक्टिविटी को तो इग्नोर करती थी, बल्कि क्रिटिसाइज करती थी, यानी वहां की मीडिया भी सेंसर्ड थी। टेलीविजन और प्रेस वालों को वही दिखाना चाहता था, वही, वही दिखाना होता था जो सरकार चाहती थी। कई बार पोलिंग बूथ्स को लास्ट मिनट पे शिफ्ट कर दिया जाता था, जिससे लोग अपना वोट कास्ट ही नहीं कर पाते थे और एक या वो दो वोट डलवा के पीआरआई जीत जाती थी। पीआरआई अपने कैंडिडेट्स के ऊपर बहुत सारा पैसा खर्च करती थी कैंपेनिंग पे। अब ये जो इलेक्शंस हो रहे हैं चाइना में और मैक्सिको में, क्या ये इलेक्शंस में लोगों को अपने रूलर्स चुनने का अधिकार मिला? बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं डेमोक्रेसीज में। चाइना में इलेक्शंस में लोगों को प्रॉपर चॉइस नहीं दी गई, ठीक है, उनको एक रूलिंग पार्टी के अप्रूव किए गए कैंडिडेट्स को ही चुनना पड़ता था। क्या ये रियल चॉइस है? लोगों के पास रियल चॉइस है? नहीं है। मैक्सिको में लोगों के पास चॉइस तो है, लेकिन असल में उनकी चॉइस का उनको इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, जाने दिया जा रहा। रूलिंग पार्टी को डिफीट ही नहीं किया जा सकता, जो पार्टी पावर में है उसको हरा ही नहीं जा सकता, चाहे पूरे देश के लोग उसके खिलाफ वोट करते हैं। तो यानी अनफेयर इलेक्शंस हो रहे हैं। इसीलिए सेकंड फीचर Democracy का क्या होना चाहिए? इलेक्शंस सिर्फ हेल्ड ना हो, बल्कि इलेक्शंस में रियल चॉइस होनी चाहिए। रियल चॉइस का मतलब जो जीता हुआ है पहले से, पिछले इलेक्शंस में जो जीता हुआ है उसको हारने का पूरा पूरा मौका मिलना चाहिए। देखिए मैं क्या कह रहा हूं, यानी उसको कोई एडवांटेज नहीं होना चाहिए। एक ऐसा लीडर जो एग्जिस्टिंग एमएलए है और एक ऐसा बंदा जो नया नया खड़ा हुआ है, दोनों के पास बराबर चांस होना चाहिए जीतने का। तो democracy must be based on free and fair election where those currently in power have a fair chance of losing, यानी इलेक्शंस फ्री एंड फेयर होने चाहिए, ठीक है। chapter 3 में इसके बारे में और आएगा आगे। आगे आता है one person one vote one value, यानी हर एक बंदे की, हर एक बंदे को एक वोट डालने का अधिकार होना चाहिए और उसके वोट की वैल्यू भी बराबर होनी चाहिए। देखते हैं आगे जाके। देखिए Democracy का जो स्ट्रगल है, उस स्ट्रगल में लोगों ने एक और बात सामने रखी, यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज की। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज का मतलब होता है कि हर देश में 18 साल से ऊपर के हर बंदे को वोटिंग राइट दिया जाना चाहिए, चाहे वो किसी भी कास्ट, क्रीड, कलर, रेस या रिलीजन का हो। इस बात को कहा जाता है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। याद रखें आप, What do you mean by universal adult franchise? Universal adult franchise means that every citizen of a country who is above 18 years of age should be given the right to vote Irrespective of his caste, colour, creed, race, religion, sex, gender. ठीक है, आगे देखिए अब, लेकिन कुछ देशों में जो डेमोक्रेसीज हैं वहाँ पे डिनाइल है इस चीज़ का, वोटिंग राइट इक्वल नहीं है। 2015 तक सऊदी अरेबिया वुमेन को वोटिंग राइट ही नहीं दिए गए थे। इस्टोनिया में सिटीजनशिप के रूल्स कुछ इस तरीके के हैं कि रशियन माइनॉरिटी के लोगों को वहाँ पे वोटिंग राइट मिल ही नहीं पाते हैं। उन्होंने अपने सिटीजनशिप रूल्स इस तरीके से चेंज कर रखे हैं कि रशियन लोगों को वहाँ पे सिटीजनशिप आसानी से नहीं मिलती है। फिजी में, फिजी में इलेक्शंस कुछ इस तरीके से होते हैं कि लोकल फिजी को की वोट को ज़्यादा वैल्यू है और इंडियन फिजियन यानी बाहर से आके जिसने फिजी देश की नागरिकता लिया उसके वोट की वैल्यू कम है। ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। Democracy में पॉलिटिकल इक्वालिटी होनी चाहिए, हर कोई बराबर होना चाहिए। तो तीसरा फीचर क्या बनता है Democracy का? हर एक एडल्ट सिटीजन को एक वोट का अधिकार होना चाहिए और उसके वोट की वैल्यू भी एक होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए। ये Democracy का तीसरा प्रिंसिपल है। ठीक है, अब आगे एक और कार्टून आपके सामने है, अंदर सद्दाम हुसैन बैठा हुआ है जो कि डिक्टेटर था इराक का। ठीक है, ये कार्टून इराकी इलेक्शन के बाद का है। बाहर के लोग तो पसंद कर रहे हैं, आखिरकार आज हमें अपना हक मिला, एक आदमी को एक वोटिंग राइट है और एक वोट का एक ही वैल्यू है। अंदर बैठा सद्दाम हुसैन क्या कहता है, मुझे तो तब पसंद था जब मैं अकेला आदमी था, मतलब मैं एक आदमी था जो वोट डालता था और मेरे ही वोट पे सारे डिसीजंस होते थे। यानी ये वहाँ का डिक्टेटर था, ये वहाँ का डिक्टेटर हुआ करता था, लेकिन यूएस ने इसको डिथ्रोन कर दिया, इसको हटा दिया। ठीक है, तो इस जैसे मैंने आपको शुरू में जो पहला कार्टून दिखाया था उसमें वो कार्टून एक तरीके से अमेरिका के खिलाफ था कुछ हद तक, कि इराक में Democracy एस्टेब्लिश करवाने वाला अमेरिका कौन होता है। लेकिन ये कार्टून Democracy को सपोर्ट कर रहा है कि चाहे कैसे भी आई हो, हमारे देश में Democracy आई, हमें सद्दाम हुसैन के ऑर्डर्स को अब मानने की जरूरत नहीं है, हम अपने नेता खुद चुनेंगे। Rule of law and respect for rights, यानी कानून का ही मतलब बोलबाला होना चाहिए देश में, और ह्यूमन राइट्स जो हैं, फंडामेंटल राइट्स जो हैं, उनकी रिस्पेक्ट की जानी चाहिए। जिम्बाब्वे में वाइट माइनॉरिटी, माइनॉरिटी रूल से उन्होंने आज़ादी ली 1980 में, लेकिन 1980 के बाद से वहाँ ज़ेन्यू पीएफ पार्टी ही इलेक्शंस जीत रही है। इसके लीडर हैं रॉबर्ट मुगाबे। आज़ादी के बाद से वही वहाँ के प्रेसिडेंट हैं। इलेक्शंस वहाँ रेगुलरली होते हैं, लेकिन हमेशा ज़ेन्यू पीएफ पार्टी ही जीतती है। प्रेसिडेंट मुगाबे पॉपुलर थे, लेकिन उन्होंने कुछ अनफेयर प्रैक्टिसेस का यूज़ किया इलेक्शंस में, और कुछ सालों में उसकी गवर्नमेंट ने संविधान को, कानून को इस तरीके से चेंज कर दिया, ठीक है, कि प्रेसिडेंट की पावर्स तो बढ़ती चली गई और प्रेसिडेंट की जो अकाउंटेबिलिटी है वो घटती चली गई, यानी लोगों को जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हमारे देश में प्रेसिडेंट की अकाउंटेबिलिटी है, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर के प्रति और कैबिनेट के प्रति और देश की जनता के प्रति, लेकिन जिम्बाब्वे में ऐसा नहीं है।
ऑपोजिशन पार्टी वर्कर्स को हैरेस किया जाता है वहाँ पे और उनकी मीटिंग्स को डिसरप्ट किया जाता है। जो लोग हड़ताल करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं, सरकार के खिलाफ डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं, उनको गैर कानूनी करार दिया जाता है। और एक ऐसा कानून भी है जिस कानून के तहत प्रेसिडेंट को क्रिटिसाइज करने की कुछ लिमिट्स हैं, यानी जो लोग प्रेसिडेंट को क्रिटिसाइज करेंगे उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया तो उन पे केस चलेगा। हमारे देश में ऐसा नहीं है। टेलीविज़न और रेडियो भी गवर्नमेंट ही कंट्रोल करती है, ठीक है, और रूलिंग पार्टी के आ, मतलब बारे में अच्छा अच्छा बताती रहती है। इंडिपेंडेंट न्यूज़पेपर्स तो हैं वहाँ पे, जिम्बाब्वे में इंडिपेंडेंट न्यूज़पेपर हैं, लेकिन जो भी जर्नलिस्ट, जो भी पत्रकार सरकार के खिलाफ बोलते या लिखते हैं उनको हैरेस किया जाता है, उनको तंग किया जाता है। गवर्नमेंट कोर्ट की दी हुई जजमेंट्स को भी नहीं मानती। जैसे हमारा कोर्ट अगर सरकार को कोई आदेश दे तो सरकार को मानना पड़ता है, लेकिन वहाँ पे प्रेसिडेंट मुगाबे ऐसा नहीं करता। आखिरकार 2017 में उसको उस अपने ऑफिस से हटा दिया गया, उसको प्रेसिडेंटशिप से हटा दिया गया। तो यानी यहाँ पे अब जिम्बाब्वे में क्या एग्जाम्पल है, देखिए क्या कहता है, popular approval of the rulers is necessary in a democracy but it is not sufficient. ये क्या कहता है, देखिए शुरू में पहली बार जब इलेक्शन हुए तो रॉबर्ट मुगाबे जीता था, लोगों का पसंदीदा था। उसके बाद से जो भी उसने डिसीजन लिए, अब वो क्योंकि वो लोगों का नेता था तो उसने डिसीजन अपने हिसाब से लिए, तो Democracy में तो ये बात सही है, लेकिन ये क्या कहता है, ये बात सफिशिएंट नहीं है। क्यों सफिशिएंट नहीं है? पॉपुलर गवर्नमेंट भी नॉन डेमोक्रेटिक हो सकती है। हो सकता है कि जिस नेता को आपने चुन के जो है अपना लीडर बनाया है उसके डिसीजंस आपको पसंद ना आए। पॉपुलर लीडर्स भी कई बार ऐसे डिसीजंस लेते हैं जो ऑटोक्रेटिक होते हैं, उनके हिसाब से तो सही हैं लेकिन देश के लिए भलाई की नहीं है। इसीलिए इलेक्शंस में हमें ये चीज़ देखनी चाहिए, ठीक है। यानी नॉर्मल पॉलिटिकल एक्टिविटी भी होनी बड़ी ज़रूरी है Democracy में, यानी ओपोजिशन को भी अपनी बात कहने का उतना ही अधिकार होना चाहिए जितना कि रूलिंग पार्टी को एक्शंस लेने का है, ठीक है। इसका मतलब इलेक्टेड गवर्नमेंट को लोगों के फंडामेंटल राइट्स को रिस्पेक्ट करना चाहिए, लोगों को अपनी बात सोचने का, अपने विचार रखने का, अपने विचार लोगों में एक्सप्रेस करने का, यूनियंस बनाने का, हड़ताल वगैरह करने का, विरोध करने का और पॉलिटिकल एक्शंस लेने का अधिकार होना चाहिए। हर कोई कानून की आंखों के सामने बराबर होना चाहिए और उनके राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए, ठीक है। तो कुछ कंडीशंस होती हैं, यानी Democracy में इलेक्शंस होने के बाद गवर्नमेंट के पास कुछ राइट्स होते हैं तो कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी होती हैं। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हर वो काम नहीं कर सकती जो उसे पसंद है, उसको कुछ बेसिक रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। उसको माइनॉरिटीज, माइनॉरिटीज यानी जो लोग उस देश में कम संख्या के में हैं उनको भी कुछ गारंटीज देनी पड़ती हैं। जो भी बड़ा डिसीजन उस देश में लिया जा रहा है उस बड़े डिसीजन को लेने, को लेने से पहले कई कंसल्टेशंस की जानी चाहिए, बहुत विचार किया जाना चाहिए। हर एक ऑफिस बियरर के पास, हर एक मंत्री के पास, हर एक नेता के पास कुछ राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज दोनों हैं।
ठीक है, हर कोई नेता अकाउंटेबल है, सिर्फ लोगों के लिए नहीं बल्कि ऑफिशियल्स के लिए भी, भी अकाउंटेबल है हमारे लिए, उनकी जवाबदेही होनी चाहिए। यानी कहना क्या चाहता है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हर कोई वो काम नहीं कर सकती वो जो चाहती है, बल्कि कुछ लिमिट्स के तहत और लोगों के राइट्स को प्रोटेक्ट करते हुए उसको अपने डिसीजंस लेने चाहिए। तो अब Democracy में हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था Democracy एक ऐसी सरकार है जिसमें लोग अपने रूलर्स वोट डाल के चुनते हैं। लेकिन अब हम क्या बातें ऐड कर रहे हैं, फीचर्स ऑफ Democracy क्या है, देखिए ध्यान से। फीचर्स ऑफ Democracy, पहला फीचर क्या है? Rulers elected by the people take all the major decisions. देश के बड़े बड़े डिसीजन, फाइनल डिसीजन उन लोगों के हाथों में होने चाहिए जो वोट डाल के चुने गए हैं। इलेक्शंस में फ्री एंड फेयर चॉइस होनी चाहिए, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होनी चाहिए, ठीक है। और one vote one right one value होनी चाहिए, ठीक है। हर एक बंदे को एक वोट डालने का अधिकार और उसके वोट की वैल्यू भी एक ही होनी चाहिए। और डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट के कुछ रूल्स होने चाहिए देश को चलाने के लिए। वो हर कोई काम नहीं कर सकती, हर वो काम नहीं कर सकती जो वो चाहती है, बल्कि उसके बनाए गए हर कानून, उसके लिए गए हर डिसीजन पे कुछ पैरामीटर्स सेट जरूर होने चाहिए। तो स्टूडेंट्स पार्ट वन में इतना ही, आगे हम कंटिन्यू करेंगे पार्ट टू में। स्टूडेंट्स आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, आपका लाइक हमारे लिए बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है। स्टूडेंट्स देखिए इतनी मेहनत हम आपके लिए करते हैं, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज़ दीजिए, और अगर आप चैनल पर नहीं हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें BrijBala Education चैनल को और दबा दें नोटिफिकेशन बेल आइकन को, ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन पहुंचे आपके डिवाइस तक सबसे पहले। इसके अलावा आपकी क्लास के बहुत सारे सब्जेक्ट्स के चैप्टर की एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशंस अवेलेबल है हमारे चैनल पे, <coughs> उसके लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Thank you everyone.